Hello and welcome back to our YouTube channel. इस वीडियो में हम प्रीव्यू करें इंडियन प्रीमियर लीग का आज शाम का मुकाबला जो कि खेला जाएगा रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में, जो कि पहला मैच हुआ था ipl का। सो ये मैच भी जो है आपको सेम जो है मैच देखने को मिलेगा और ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग मैच है और आप कह सकते हो सॉर्ट ऑफ वर्चुअल जो है प्ले ऑफ मैच होने वाला है, बिकॉज यहाँ पे दोनों टीम्स के लिए विन करना बहुत इंपॉर्टेंट है और ख़ास करके आरसीबी के लिए रन रेट का जो है एक रिक्वायरमेंट बनता है। तो क्या कुछ चीज़ें हैं और इस मैच में आप एक्सपेक्टेशन क्या रख सकते हो, स्मॉल लीग में कौन से चॉइसेस आपके लिए काम आएंगे, सारी चीज़ें आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक पूरा देखना है बिना स्किप करें, और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे प्रेस कर लेना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। वेन्यू रिकॉर्ड्स को एक हल्का सा नज़र दौड़ा लेते हैं कि यहाँ पे क्या चल रहा है। अभी लास्ट चार जो मैचेस हुए हैं उनमें कंसिस्टेंटली हमें जो स्कोर्स है वो काफ़ी हाई देखने को मिले हैं। कुछ मैचेस में काफ़ी क्लोज मैचेस देखने को मिले हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द ओकेशंस जो है यहाँ पे डिफेंडिंग साइड ने मैच को विन किया है। जैसे आप दो अप्रैल का जो मैच देख रहे हो, एलएसजी ने वन एटी वन बनाया था, आरसीबी वहाँ पे वन फिफ्टी थ्री ऑल आउट हो गए थे। एसआरएच ने टू एट्टी सेवन वाला सबसे बड़ा टोटल बनाया, आरसीबी टू सिक्सटी टू तक पहुंचे, लेकिन दैट वाजंट एनफ, वो जो है चेज नहीं कर पाए थे। जीटी ने वन फोर्टी सेवन जो बनाया था, ऑल आउट हो गई थी वो बीस ओवर के अंदर अंदर, उसको जो है चौदह ओवर के आसपास में जो है चेस कर लिया था आरसीबी ने। तो ये काफ़ी कंफर्टेबल विक्ट्री रहा था, आसानी से जो यहाँ पे चेस हो गया था। लेकिन जो जो रिसेंट जो मैच हुआ है ट्वेल्थ मई को, वहाँ पे आरसीबी ने वन एट्टी सेवन बनाया था, दिल्ली कैपिटल्स वन फोर्टी पे ऑल आउट हो गए थे। तो कोई ना कोई टीम यहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो है ऑल आउट हो रही है या ऑल आउट के आसपास में जो है आ रही है। हर मैचेस में ऐसा हुआ है। आ, सिर्फ जो एसआरएच और आरसीबी वाला मैच था वहाँ पे रन्स ज़्यादा बने हैं, विकेट्स बहुत कम गिरे थे, कुल मिला के दस विकेट्स उस मैच में गिरे थे, जिनमें नौ विकेट्स जो है बॉलर्स ने निकाले थे। तो उस मैच को हटा देते हैं तो सभी मैचेस में एक न एक इनिंग में जो है ऑल आउट हुआ है। तो ओवरऑल जो है बॉलर्स के लिए भी कुछ ना कुछ मदद है। मोस्ट ऑफ दी जो एनालिसिस हैं वो आपको दिखेंगे कि आप ऐसा देख रहे हो जहाँ पे आपको मैक्सिमम टाइम जो भी है बता रहे हैं वो आपको बताएंगे कि यहाँ पे बैटिंग बहुत अच्छी होती है, लेकिन जो मिस आउट करने वाली चीज़ है, जो लोग मिस कर जाता है, वो ये है कि बॉलर्स के लिए भी काफ़ी हेल्प हेल्पफुल जो है पे विकेट देखने को मिलता है। ओवरऑल पेसर्स ने इस वेन्यू पे बहुत ज़्यादा अपना प्रेजेंस जो है छोड़ा है। तो लास्ट अगर आप चार मैचेस की बात करें तो इकतालीस विकेट उनके नाम पे गए हैं, तो भाई बहुत ज़्यादा खाते में उनके विकेट हैं। ट्वेंटी टू विकेट्स सेकंड इनिंग में, नाइनटीन विकेट्स पहला इनिंग में। तो इनिंग वाइज भी अगर आप देखते हो तो पता चल रहा है कि दोनों इनिंग में बराबर ही हेल्प हमें जो है पेसर्स को देखने को मिल रही है। ओवरऑल चेस करने वाली टीम्स ने इस वेन्यू पे अच्छा किया है, लेकिन लास्ट जो चार मैचेस हैं उनमें हमें ये दिखा है कि वन एटी प्लस अगर टोटल बनता है या टू हंड्रेड के आसपास का टोटल बनता है तो डिफेंड करना थोड़ा मुश्किल जो है पे थोड़ा आसान हो सकता है, ठीक है, किया जा सकता है, पॉसिबल है। ये हमें लास्ट चार मैचेस के बेसिस पे कंक्लूड कर सकते हैं।
प्रोबेबल इलेवन दोनों टीम्स की देख लेते हैं अभी क्या चल रही है। प्रोबेबल इलेवन देखो, Faf du Plessis Virat Kohli open करेंगे from RCB. Rajat Patidar one down पे खेल सकते हैं क्योंकि Will Jacks जो है वो अभी जा चुके हैं इंग्लैंड, तो वो नहीं रहेंगे, तो उनकी जगह ग्लेन मैक्सवेल को जो है प्लेइंग इलेवन में लाया जा सकता है और वो चार नंबर पे मोस्ट लाइकली बैटिंग करेंगे या पाँच पे। कैम ग्रीन अगर चार पे आते हैं तो पाँच पे मैक्सवेल आ सकता है। महिपाल लोमरोर जो है छठे नंबर पे खेलेंगे, दिनेश कार्तिक सात नंबर पे खेलेंगे, करण शर्मा आठ, और उसके बाद है बॉलिंग लाइनअप जहां पे मोहम्मद सिराज, यश दयाल, लॉकी फर्ग्यूसन और स्वप्निल सिंह। तो ये जो है इनकी ओवरऑल प्लेइंग इलेवन रहती है। अब इनमें जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जो स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं उनकी नाम, उनके नाम जो है मैं आपको बता देता हूँ। विराट कोहली, रजत पाटीदार और कैम ग्रीन, ये तीन प्लेयर बैटिंग सेक्शन से एटलीस्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे और उनमें कैम ग्रीन को आप जो है, कैमरॉन ग्रीन को आप एज अ ऑलराउंडर जो है इंक्लूड अपनी टीम में करने वाले हैं। अब विकेट कीपर में दिनेश कार्तिक के साथ जाना एक ऑब्वियस सी चॉइस बन रहा है क्योंकि एम एस धोनी, दिनेश कार्तिक दोनों लगभग उसी बैटिंग पोजीशन पे खेलेंगे। जो भी बैटिंग फर्स्ट कर रहा है उसको आप अपनी टीम में रखना है, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है, पहला बैटिंग जो भी कर रहा है उसको आप अपनी टीम में रखेंगे। बॉलिंग की बात करें तो सिराज, यश दयाल, फर्ग्यूसन में से मैं तीनों पेसर को बोलूंगा अगर कोशिश करें तो आप तीनों को ऐड करने की कोशिश कर सकते हैं, या एटलीस्ट इनमें से कोई एक प्लेयर अपनी टीम में ऐड करो। इसमें से ज़्यादा जो प्रेफरेंस है वो मैं लॉकी फर्ग्यूसन को दूंगा because of इसकी बॉलिंग जो है डेथ में ज़्यादा आती है, बेहतर बॉलिंग वहाँ पे कराता है, तो मैं इसीलिए इनको ज़्यादा अपनी टीम में प्रेफर करने को बोलूँगा। दूसरी साइड से प्लेइंग इलेवन को देख लेते हैं। राचिन रविंद्रा और ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करेंगे और उसके बाद है डैरिल मिचेल जो वन डाउन पे खेलेंगे। देन उसके बाद शिवम दुबे हैं, चार नंबर पे बैटिंग कर रहे हैं। बेसिकली शिवम दुबे का फॉर्म काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो लास्ट तीन मैचेस में डिप करता हुआ देखने को मिला है, थोड़ा जो है आउट ऑफ फॉर्म लास्ट दो तीन मैचेस में टच में देखने को नहीं मिले हैं। रविंद्र जडेजा पाँच नंबर पर बैटिंग कर रहे हैं। मिचेल सैंटनर छठे नंबर पर आ सकते हैं क्योंकि यहाँ पे मोइन अली वाला जो स्पेस है वो बचता है, तो मिचेल सैंटनर हो सकता है एक जो है as a overseas player include करे जाए। M S Dhoni and Shardul Thakur और सिमरजीत सिंह है एंड महेश तीक्षणा, तुषार देशपांडे और Sameer Rizvi as a impact substitute आते हैं। अब अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर जो स्मॉल लीग में लेने हैं उनकी बात करें, राचिन रविंद्रा देखो लोकल बॉय हैं, ये बेंगलुरु से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे इन्होंने ज़्यादा मैचेस तो नहीं खेले लेकिन कुछ हद तक जो चाइल्डहुड मेमोरीज हैं वो है, बहुत ज़्यादा नहीं है एक्सपीरियंस वेन्यू का, मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ। लेकिन ये लोकल बॉय हैं, यहाँ पे ये इन मतलब बचपन तो यहीं पे गुजरा है, उसके बाद ये जो है न्यूजीलैंड मूव करके वो अलग बात है, वो अलग स्टोरी है, लेकिन ये लोकल बॉय हैं और फॉर्म में उस चीज़ को भी हटा देते हैं। अगर सिंपल अगर स्टेटिस्टिकली भी बात करें तब भी मेरे को लग रहा है इस मैच में इंपॉर्टेंट बनेंगे। ओपनर्स बहुत ज़्यादा क्रूशल है, दोनों साइड के दोनों ओपनर अगर आप रखना चाहते हो तो रख सकते हो, लेकिन मैं स्पेसिफिकली बोलूंगा बॉलिंग सॉरी जो बैटिंग फर्स्ट कर रहा है उसको ज़्यादा अपनी टीम में प्रेफरेंस देना है, ठीक है। बैटिंग फर्स्ट जो भी कर रहा है उसको आप अपनी टीम में ज़्यादा प्रेफरेंस दो। ऋतुराज गायकवाड़ आपकी स्मॉल लीग की टीम में होने ही चाहिए, डैरिल मिचेल आपकी टीम में होने चाहिए, या अगर आप डैरिल मिचेल छोड़ रहे हैं तो शिवम दुबे आपकी टीम में होने चाहिए। दोनों में से कोई एक, तीन या चार नंबर पर जो भी प्लेयर खेल रहा है उनमें से कोई एक प्लेयर अपनी टीम में ऐड करना है।
देन इसके बाद आपको देखने को मिलेगा एम एस धोनी का डिसीजन मैंने बता दिया, बैटिंग फर्स्ट जो भी कर रहा है उसको आप अपनी टीम में ऐड कर लेना, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो सकता है। बॉलिंग की बात करें तो मैं यहाँ पे आपको रेकमेंड करूंगा तुषार देशपांडे, ये एक लौता प्लेयर है जो मैं आपको स्पेसिफिकली बोल रहा हूँ कि इसको आप अपनी टीम में प्रेफर करो। पहला दूसरा जो भी इनिंग बॉलिंग कर रहा है इसको आप अपनी टीम में रखने की कोशिश करो। सिमरजीत सिंह अगर आपकी टीम में आ रहे हैं, अगर आपके कॉम्बिनेशन में सही दिख रहे हैं तो आप इनको रख सकते हैं। डेथ में बॉलिंग कराएंगे तो हो सकता है सत्रहवें ओवर में आपको इनको इनको देखने को मिलेगा बॉलिंग, तो वहाँ पे हो सकता है एक दो विकेट आपको ये निकाल के दे जाए। बाकी अगर आप सिमरजीत सिंह नहीं रख रहे हैं तो यश दयाल, सिराज में से कोई एक अपनी टीम में प्रेफर करके रख सकते हैं। तो ये जो है दोनों साइड से प्लेइंग इलेवन हो जाती है। हेड टू हेड रिकॉर्ड को देख लेते हैं। थर्टी थ्री मैचेस दोनों टीम्स के बीच में खेले गए हैं, ट्वेंटी टू चेन्नई ने जीते हैं, दस मैचेस जो जीते हैं आरसीबी ने। तो थोड़ा यहाँ पे पलड़ा आपको ऑफकोर्स चेन्नई का भारी देखने को मिलेगा। इस वेन्यू पे भी जो दस मैचेस खेले हैं उनमें भी पांच चेन्नई ने जीते हैं और चार मैचेस आरसीबी ने जीते हैं और एक मैच जो है नो रिजल्ट रहा था। तो बेसिकली ये मैच में भी नो रिजल्ट के चांसेस ज़्यादा बन रहे हैं, जैसे आप फोरकास्ट वगैरह आप देख रहे होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस मैच को इर्द गिर्द जो है बहुत एक्साइटमेंट चल रहा है, तो बहुत सारे लोग इसके वेदर अपडेट्स डाल रहे हैं। तो आप लोगों ने देखे भी होंगे कि वेदर जो है बहुत ज़्यादा ख़राब है और मैं यहीं साउथ पर रहता हूँ तो मेरे को पता है कि वेदर जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंडीशंस ख़राब है, बहुत ज़्यादा ड्रेनेज वाला एक मामला जो है वो काफ़ी अच्छा है। तो बेंगलुरु में अगर मान लेते हैं छः छः सात ओवर का भी मैच होता है ना, तो काफ़ी प्रेफरेंस आप दे सकते हो कि जो टॉप ऑर्डर है वहाँ से आप पिक करो और जो मेन बॉलर्स हैं जिनका नाम मैंने बताए हैं उनको आप अपनी टीम में प्रेफर कर लेना, ठीक है। ये आपके लिए हो सकता है अगर मैच छोटा भी होता है तो, लेकिन ये मैच होगा ज़रूर, मेरे को ऐसा लग रहा है हो सकता है। तो इसलिए मैं आपको वीडियो में यही बता रहा हूँ कि आप अपनी टीम जो बना रहे हो ना, तो ये होपफुल होकर बनाओ कि मैच होगा, क्योंकि ड्रेनेज सिस्टम सिस्टम जो है बहुत अच्छा है। साठ परसेंट के चांसेस अभी नज़र आ रहे हैं। अगर मैच के टाइम पे अगर एक घंटा भी अगर क्लियर मिल जाता है ना तो काफ़ी है, दोनों साइड बैटिंग हो सकती है, मैच छोटा हो सकता है। हाँ, स्टार्ट होने में अगर डिले हो जाए तो, तो फिर अपना इन्वेस्टमेंट आप थोड़ा बहुत पुल कर सकते हो, लेकिन अगर डिले नहीं होता स्टार्ट होने में तो आप अपना पूरा इन्वेस्टमेंट जो है करके चल सकते हैं, ठीक है। वेन्यू पे सौ मैचेस खेल रखे हैं आरसीबी ने, अड़तालीस जीते हैं, सैंतालीस हारे हैं, तो ओवरऑल रिकॉर्ड इनके फिफ्टी फिफ्टी नजर आता है। पंद्रह मैचेस जो यहाँ पे चेन्नई ने खेले उसमें नौ मैचेस जीते हैं उन्होंने और चार मैचेस हारे और दो नो रिजल्ट उनके ओवरऑल रहे हैं। इस मैच में भी थोड़ा बहुत चीज़ें उस तरफ जा रही हैं, देखना पड़ेगा नो रिजल्ट ना रहे तो बेहतर रहेगा हमारे लिए भी, और overall as a cricketing community हमें जो है ज़्यादा एक्शन की ज़रूरत है अभी फ़िलहाल। प्लेयर मैचअप्स की भी बात कर लेते हैं। प्लेयर मैचअप्स की बात करें तो यहाँ पे आपको Ravindra Jadeja versus Alzarri Joseph, Joseph का तो खेलने का मेरे को नहीं लग रहा चांसेस बनता है। ऋतुराज गायकवाड़ अगेंस्ट यश दयाल, ये एक काफ़ी अच्छा बैटल देखने को मिल सकता है। थर्टी टू बॉल्स में दो बार आउट किया है, लेकिन फिफ्टी टू रन जो है ऋतुराज ने बनाए भी हैं। तो ऋतुराज आज कॉमन सीवीसी ऑप्शन में भी रहने वाले हैं सबके, अगर आप उनको बनाना चाहते हो तो ऑफकोर्स आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा प्लेयर है, आप फॉर्म में भी चल रहा है तो डेफिनेटली आप लेके चल सकते हो। और Glenn Maxwell against Maheesh Theekshana, छत्तीस गेंदों में तीन बार आउट हो चुके हैं, लेकिन वहां पे उनहत्तर रन भी बनाए हैं, तो वो एक काफ़ी अच्छा स्टार्ट है जहां पे आपको देख के थोड़ी बहुत चीज़ें जो है बैलेंस आउट करनी पड़ेगी। लेकिन जडेजा के अगेंस्ट में 21 गेंदों पे दो बार विकेट खोया है, ऑल्दो वहाँ पे भी स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा रखा है, 35 रन बनाए हैं, तो डेफिनेटली वहाँ पे भी 130 के आसपास का स्ट्राइक रेट रखा है। लेकिन डेफिनेटली एक चीज़ है, जो ग्लेन मैक्सवेल हैं उनकी बैटिंग फॉर्म उतनी अच्छी नहीं चल रही है और बॉलिंग इनको ज़्यादा मिलती नहीं है, तो कहीं ना कहीं मैं कह सकता हूँ कि आप अगर ड्रॉप भी कर देते हैं स्मॉल लीग में, उतना ज़्यादा डिफरेंस में भी ये ना डाल पाए टीम में, तो आप अगर छोड़ के जाना चाहते हैं तो छोड़ के जा भी सकते हैं। अभी मेरी टीम की बात करता हूँ, मैंने ये ड्राफ्ट अभी जो है टीम की हुई है। दिनेश कार्तिक को मैंने विकेट कीपर रखा है, अगर धोनी बैटिंग फर्स्ट कर रहे हैं तो आप उनको प्रेफर कर सकते हैं, दोनों लगभग उसी पोजीशन पर बैटिंग करेंगे तो इट डजेंट मैटर, आप जिनको भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। जो कार्तिक हैं इनका थोड़ा फॉर्म बेहतर चल रहा है तो मैं इनके साथ जाने की अपनी कोशिश रख रहा हूँ। कैप्टन मैंने विराट को रखा है, वाइस कैप्टन मेरे कैम ग्रीन रहने वाले हैं, तो ऑब्वियसली ये दो मेरे आज जो है प्रीफर चॉइसेस थे तो मैंने इन्हीं को सीवीसी रखा है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो गायकवाड़ को बना सकते हैं, बिल्कुल आपके पास पूरा जो है पे चांस है, आप बनाना चाहते हो तो गायकवाड़ के साथ वाइस कैप्टन जाके आराम से अपनी टीम कंप्लीट कर सकते हैं। और मैंने रचिन रविंद्रा को रखा है, फैफ डुप्लेसी को भी रखा है, तो मैंने दोनों साइड से जैसे बताया दोनों जो ओपनर्स हैं उनको रखने की कोशिश की है, अपनी टीम में मैंने इंक्लूड किया है। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सेफ खेलना चाहते हैं तो आप रचिन रविंद्रा या शिवम दुबे की जगह डैरिल मिचेल को अपनी टीम में ऐड कर सकते हैं, वो आपके लिए एक अच्छा चॉइस बन सकता है। तो मैंने इनफॉर्म जितने भी बैटर्स थे उनको मैंने ऐड करने की कोशिश की है। बॉलिंग सेक्शन में मैंने सिमरजीत सिंह, तुषार देशपांडे और लॉकी फर्ग्यूसन के साथ जाने का डिसाइड किया है। आप अगर चाहते हैं तो सिमरजीत की जगह जैसे बताया आप या तो सिराज ले सकते हैं या यश दयाल ले सकते हैं, दोनों ऑप्शन आपके पास अच्छे रहने वाले हैं। फिलहाल मेरी ये टीम है, इसमें अगर कोई भी चेंज होता है, कोई भी अपडेट होता है, सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जो है ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, काफ़ी लंबे टाइम के बाद वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा बहुत आपका अप्रिसिएशन जो है रिक्वायर्ड है, बिकॉज हेल्थ कंडीशन की वजह से मैं इतने दिन जो है वीडियो नहीं डाल पाया। अभी मैं वापस अब जो है वापस रेगुलर डालने वाला हूँ, तो आपका सपोर्ट का ज़रूरत है, लाइक करो और चैनल को जित, जितने लोग भी जो है पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पे प्रेस कर लेना। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then tata bye bye, take care.